नमस्कार दोस्तों, Eye Care Central में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अपनी आंखों की एनाटॉमी के बारे में। इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा मकसद है कि जो लोग मेडिकल फील्ड से नहीं हैं उन लोगों को आंखों के स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ी जानकारी मिले। कोशिश करूंगी कि टॉपिक को सिंपल भाषा में आपको समझा सकूं। इस वीडियो में हम बात करेंगे अपनी आई बॉल के स्ट्रक्चर के बारे में, आंखों की मसल्स के बारे में और अपनी आंखों के टीयर सिस्टम के बारे में। टीयर सिस्टम मतलब कि हमारे आंसू कहाँ बनते हैं और कैसे आंख से ड्रेन होते हैं। तो इस स्लाइड में आप दो फोटोज़ देख रहे हैं। पहली फ़ोटो में आंखों के सामने का व्यू है, मतलब फ्रंट व्यू है। दूसरी फ़ोटो में आंख का साइड का व्यू है। जैसे हमारी घड़ी का शीशा होता है, वैसे ही हमारी आंख में सबसे आगे एक ट्रांसपेरेंट यानी पारदर्शी स्ट्रक्चर होता है जिसे कॉर्निया कहते हैं। फ्रंट व्यू में समझना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन साइड व्यू में आपको सबसे आगे जो एक कर्व दिख रहा है ये कॉर्निया है। कॉर्निया आंखों का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। ये लाइट को हमारी आंख के पर्दे पे फोकस करता है। नेत्रदान मतलब आई डोनेशन में आंखों का जो पार्ट मृत व्यक्ति की आंखों से लेके किसी मरीज की आंखों में रिप्लेस किया जाता है वो पार्ट कॉर्निया होता है। यही नहीं, हमारी आंखों में चश्मा हटाने की सर्जरीज, जिन्हें रिफ्रैक्टिव सर्जरीज कहा जाता है, वो ज़्यादातर कॉर्निया पे ही होती हैं। कॉर्निया के चारों तरफ जो आपको सफ़ेद रंग का पार्ट दिख रहा है उसको स्क्लेरा कहते हैं। आप अगर ध्यान से देखेंगे तो ये आपको पूरी तरह सफ़ेद नहीं दिखेगा, आपको इस पर हल्का गुलाबी रंग दिखेगा। ये इसलिए क्योंकि स्क्लेरा पे एक बहुत पतली लेयर होती है जिसको कॉन्जंक्टिवा कहा जाता है। कॉर्निया के पीछे ये जो ब्राउन कलर का पार्ट है उसे आइरिस कहते हैं। हमारी आंखों का कलर आइरिस के कलर पे डिपेंड करता है। जिनकी आइरिस में ज़्यादा पिगमेंट होता है उनकी आंखें ब्राउन या डार्क ब्राउन होती हैं। जिनकी आंखों में कम पिगमेंट होता है उनकी आंखें ब्लू, ग्रीन या ग्रे कलर की दिखती हैं। आइरिस के बिल्कुल सेंटर में आपको ये ब्लैक कलर का सर्कल दिखेगा, इसको प्यूपिल कहते हैं। प्यूपिल कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है। हमारी आइरिस के सेंटर में एक होल जैसी स्पेस होती है। उस स्पेस, उस खाली जगह को प्यूपिल कहा जाता है। प्यूपिल का नॉर्मल साइज़ तीन से पाँच मिलीमीटर होता है, लेकिन ये साइज़ हमारे आसपास की रोशनी के हिसाब से बढ़ता या घटता रहता है। अगर हमारे आसपास बहुत ज़्यादा लाइट है, जैसे कि हम किसी बल्ब की तरफ देख रहे हैं, तो प्यूपिल का साइज़ छोटा हो जाता है। अगर हम अंधेरे में हैं तो साइज़ बड़ा हो जाता है, जिससे कि अंधेरे में जितनी रोशनी आंखों के अंदर जा सकती है वो जा सके और हम अंधेरे में थोड़ा क्लियर देख सकें। जब प्यूपिल का साइज़ नॉर्मल से छोटा होता है तो उसे प्यूपिल कंस्ट्रिक्शन कहा जाता है। मेडिकल भाषा में उसको मायोसिस कहते हैं। अगर साइज़ बड़ा हो जाता है तो उसे प्यूपिल डायलिटेशन कहा जाता है, जिसे मिड्रियासिस कहते हैं। आप में से बहुत लोगों ने अपनी आंखों का डिटेल में चेकअप करवाया होगा, जिसमें आपकी आंखों में पुतली फैलाने की दवा डाली गई होगी। पुतली का मतलब है प्यूपिल। अगर बच्चों के चश्मे का नंबर चेक करवाया होगा तो डॉक्टर ने उन्हें भी दवा डाल के चेक किया होगा। तो इन सभी केसेस में आपके प्यूपिल्स को डायलेट किया जाता है। कई लोग इसे डाइल्यूट कहते हैं। डाइल्यूट नहीं होता है, इस प्रोसेस को डायलेट करना कहते हैं।
हमारी आँख असल में गोलाकार शेप की होती है, इसलिए इसे आई बॉल कहा जाता है या ग्लोब कहा जाता है। तो ये तो उन स्ट्रक्चर्स की बात होगी जो हमें सामने से दिखाई देते हैं। आँखों के अंदर जो पार्ट्स होते हैं उनकी भी बात कर लेते हैं। अब अगर हम अपनी आँखों का क्रॉस सेक्शन साइड से देखेंगे, जैसे कि हमने पहले देखा था, तो आगे से पीछे क्या-क्या स्ट्रक्चर्स दिखाई देंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था, सबसे आगे कॉर्निया, कॉर्निया की सराउंडिंग स्क्लेरा, स्क्लेरा और कॉर्निया का जो मीटिंग पॉइंट होता है उसे लिम्बस कहते हैं। कॉन्जंक्टिवा लिम्बस से स्टार्ट होता है, फिर स्क्लेरा को कवर करते हुए हमारी आईलिड्स, मतलब हमारी पलकों की इनर सरफेस को कवर करते हुए हमारी आईलिड की मार्जिन पे आके अटैच हो जाता है। जब किसी को पिंक आई या कंजंक्टिवाइटिस की बीमारी होती है, जिसे हिंदी में आंखों का आना भी कहते हैं, तो उसमें जो कॉन्जंक्टिवा की लेयर होती है उसका इन्फेक्शन हो जाता है और आपकी आंखें लाल हो जाती हैं। कभी-कभी आपकी पलकों में भी सूजन आ जाती है और लाली आ जाती है, क्योंकि कॉन्जंक्टिवा आपकी पलकों पे भी होता है। स्क्लेरा के ठीक नीचे जो लेयर होती है उसे कोरॉइड कहा जाता है और कोरॉइड के भी नीचे जो लेयर होती है उसे रेटिना कहते हैं, मतलब कि हमारी आंखों का पर्दा। कोरॉइड का काम होता है रेटिना को न्यूट्रिशन पहुंचाना, उसे हेल्दी रखना। कॉर्निया के पीछे होता है आइरिस। आइरिस के सेंट्रल गैप को प्यूपिल कहते हैं। आइरिस के पीछे होता है हमारी आंखों का लेंस। हमारा लेंस नॉर्मली ट्रांसपेरेंट होता है, मतलब पारदर्शी होता है। अगर लेंस में किसी भी कारण से सफ़ेदी आ जाती है तो उस कंडीशन को मोतियाबिंद या कैटरेक्ट कहा जाता है। और मोतियाबिंद की सर्जरी में इस सफ़ेद लेंस को निकाल के आपकी आंखों में एक आर्टिफिशियल लेंस फिट किया जाता है। आइरिस के कॉन्टिन्यूअस एक और स्ट्रक्चर होता है जिसे सिलरी बॉडी कहते हैं। लेंस अपनी जगह पर रहे इसलिए ये सिलरी बॉडी से कुछ फाइबर्स की मदद से जुड़ा रहता है। इन फाइबर्स को जोन्यूल्स कहा जाता है। कॉर्निया और लेंस के बीच जो जगह होती है उसे एंटीरियर चेम्बर कहते हैं। ये जगह खाली नहीं होती है, इसमें जो फ्लूइड होता है उसे एक्वस ह्यूमर कहा जाता है। जिन लोगों की आंखों में ग्लोकोमा की शिकायत होती है उनमें ज़्यादातर आंखों का प्रेशर बढ़ा होता है। उसका कारण होता है कि एक्वस ह्यूमर की ड्रेनेज में किसी तरह की कमी आ गई है। लेंस और रेटिना के बीच जो जगह होती है उसको विट्रस चेम्बर कहा जाता है और इसमें जो फ्लूइड होता है उसको विट्रस ह्यूमर कहा जाता है। आगे बढ़ने से पहले एक और बात आपको बताना चाहती हूँ। आइरिस, सिलरी बॉडी और कोरॉइड, इन सबको एक साथ यूविया या यूवियल ट्रैक्ट कहा जाता है। कई लोगों को यूवियाइटिस की बीमारी होती है। उस बीमारी में इन तीनों यानी आइरिस, सिलरी बॉडी और कोरॉइड में से किसी एक में या एक साथ सभी तीनों पार्ट्स में सूजन आ जाती है, जिसे अंग्रेजी में इन्फ्लेमेशन कहा जाता है और उन लोगों का यूवियाइटिस का इलाज चलता है। कॉर्निया से रेटिना के बीच एक एवरेज इंसान की आंखों की लेंथ 24 मिलीमीटर होती है। जिन लोगों को माइनस का नंबर होता है उसका एक कारण ये होता है कि उनकी आंखों की लेंथ नॉर्मल से ज़्यादा है और जिनका दूर का नंबर प्लस में होता है उनकी आंखों की लेंथ कई केसेस में नॉर्मल से कम होती है।
अब रेटिना यानी आँख के पर्दे के बारे में बात करेंगे। किसी भी चीज़ को देखने के लिए ज़रूरी है कि उस ऑब्जेक्ट की लाइट हमारे आँख के पर्दे तक पहुँचे। लाइट जब आँख में एंटर करती है तो पहले कॉर्निया से, फिर एंटीरियर चेम्बर से, फिर लेंस से और फिर विट्रस ह्यूमर से पास होके हमारी रेटिना तक पहुँचती है। अगर लाइट के रास्ते में किसी भी तरह की रुकावट आए, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मोतियाबिंद या फिर कॉर्निया पे कोई निशान या विट्रस में खून आ जाना, इन सभी कंडीशंस में रेटिना तक पूरी तरह लाइट नहीं पहुँच पाती है और मरीज़ को धुंधला दिखाई देता है। अगर लाइट का रास्ता क्लियर है तो ऑब्जेक्ट की इमेज हमारे रेटिना पे बनती है और ये सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट होकर हमारी आँख की नस के रास्ते हमारे दिमाग तक पहुँचती है। आँख की नस को ऑप्टिक नर्व कहते हैं। ब्रेन के विजुअल सेंटर में सारी इन्फॉर्मेशन प्रोसेस होती है और हमें वो ऑब्जेक्ट दिखाई देता है। तो जब डॉक्टर हमारी आँख के पर्दे को चेक करते हैं तो उन्हें पर्दा कैसा दिखाई देता है? लाइट आके सीधा हमारे रेटिना के सेंट्रल पार्ट पर फोकस होती है, जो एरिया कुछ ऐसा दिखाई देता है। ये सारा ऑरेंज पार्ट हमारी आँखों का पर्दा है। ये साइड में जो येलो कलर का गोल स्ट्रक्चर है, वो हमारी ऑप्टिक नर्व है। ये जो लाल रंग की आपको लाइंस दिखाई दे रही हैं, ये हमारे रेटिना की आर्टरीज और वेन्स हैं। और ये पार्ट है हमारे रेटिना का सबसे सेंट्रल पार्ट, जिसको मैक्यूला कहा जाता है। मैक्यूला के भी सेंटर को फोविया कहा जाता है। फोविया हमारी आँखों का सबसे शार्प और सबसे सेंसिटिव पार्ट होता है। यहाँ हमारे आँखों के रिसेप्टर्स, जिनको कोन्स कहा जाता है, उनकी मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। इसलिए फोविया पे जो लाइट फोकस होती है, वो हमें सबसे क्लियर दिखाई देती है और अगर फोविया पे छोटी सी भी चोट लग जाए तो हमारी नज़र कमज़ोर हो सकती है। तो ये था हमारी आई बॉल का स्ट्रक्चर। अब हम बात करेंगे उन मसल्स की जो हमारी आँखों को अलग अलग डायरेक्शंस में मूव करती हैं, ऊपर, नीचे, दाएँ बाएँ और कॉर्नर्स में। ये मसल्स हमारी आँखों के अंदर नहीं बल्कि हमारी आँखों की सरफेस पे होती हैं और हमारी स्क्लेरा से अटैच्ड होती हैं। इन्हें एक्स्ट्रा ऑकुलर मसल्स कहा जाता है। तो ये है हमारी आयरिस और प्यूपिल और स्क्लेरा और मसल्स में आती हैं हमारी चार हॉरिजॉन्टल मसल्स यानी recti, superior rectus, inferior rectus, medial rectus और लैटरल रेक्टस और दो ऑब्लिक मसल्स, सुपीरियर ऑब्लिक और इंफीरियर ऑब्लिक। और एक सातवीं एक्स्ट्रा ऑकुलर मसल होती है जो हमारी ऊपर वाली पलक को खोलती और बंद करती है, उसे लेवेटर पैल्पेब्ररी सुपीरियोरिस कहा जाता है। तो कुल मिला के हमारी आँखों की सात एक्स्ट्रा ऑकुलर मसल्स होती हैं। आखिरी में हम बात करेंगे हमारे Tear Drainage system के बारे में। हमारी आईब्रो की हड्डी के मार्जिन के पास एक ग्लैंड होता है जिसे मेन लैक्राइमल ग्लैंड कहा जाता है। हमारे आंसुओं का प्रोडक्शन इस लैक्राइमल ग्लैंड में ही होता है। आँसू बन के लैक्राइमल डक्ट से हमारी आँखों की सरफेस पे पहुँचते हैं और एक पतली सी टीयर फिल्म बना देते हैं जो हमारी आँखों को मॉइस्चराइज करती है। इन टीयर्स की ड्रेनेज लैक्राइमल ड्रेनेज सिस्टम से होती है। अगर आप शीशे में अपनी पलकों के मार्जिन को ध्यान से देखेंगे तो आपको अपर लिड मार्जिन और लोअर लिड मार्जिन पे दो छोटे छोटे होल्स दिखाई देंगे।
इन होल्स को पंक्टम कहा जाता है। तो ये है हमारा अपर पंक्टम और ये है हमारा लोअर पंक्टम और हमारे आंसू इन पंक्टम के रास्ते से ही आंखों से बाहर निकलते हैं। आपने देखा होगा कि जब हम आँख में दवाई डालते हैं या रोते हैं तो हमारे गले में दवाई का टेस्ट आता है या नाक से पानी आता है। वो इसलिए क्योंकि हमारी आंखों का ड्रेनेज सिस्टम हमारी नाक से कनेक्टेड होता है, वहाँ से गले से कनेक्टेड होता है। तो पंक्टम से होते हुए हमारे आंसू जाते हैं अपर और लोअर कैनालिकुलस में। ये कैनालिकुलस ट्यूब जैसे होते हैं और दोनों मिलके एक सिंगल ट्यूब यानी कॉमन कैनालिकुलस बन जाते हैं। कॉमन कैनालिकुलस लेक्राइमल सैक में ओपन होता है। हमारी नाक की हड्डी और आंख के बीच इस जगह एक गड्ढा सा होता है, आप उसे अपनी फिंगर से फील भी कर सकते हैं। लेक्राइमल सैक इस जगह होता है। लेक्राइमल सैक से एक ट्यूब जाती है जो सीधा हमारी नाक में खुलती है। अगर इस पूरे रास्ते में किसी भी कारण से ब्लॉकेज आ जाती है तो हमारा ड्रेनेज सिस्टम डिस्टर्ब हो जाता है और हमारी आंखों से आंसू बाहर की ओर बहने लग जाते हैं। आंसू बहने के कारण बच्चों में अलग होते हैं और बड़ों में अलग होते हैं। इस टॉपिक पे बात डिटेल में किसी और वीडियो में करेंगे। आज के लिए इतना ही। आपके मन में अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है या आप किसी टॉपिक पे जानकारी चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। कोशिश करूंगी कि अपनी फ्यूचर वीडियोस में आपके सवालों का जवाब दे सकूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने शरीर का और अपनी आंखों का ख्याल रखें। धन्यवाद।